हेलो एवरीबान दिसीज अर्चना वंस अगेन वेल्गम बैक टू आवर यूटुब चैनल कृति का शानवी क्राफ्ट एन कोकिंग भाई अर्चना आज मैं आपके साथ गनपती बपा का प्रिये भोग मोदक की रेसिपी सेयर करूंगी जिसे बनाना बहुत ही असान है और इसके साथ ही इसमें दूद आट करेंगे मैंने यहां छोटी गिलास से एक गिलास दूद आट किया है इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स मैं यहां मिल्क पॉडर यूज़ कर रही हूं मैं यहां दो कटोडी मिल्क पॉडर यूज़ करूँगी अभी मैंने सिर्फ एक कटोडी मिल्क पॉडर लिया है और इसे अच्छी तरह से מिक्स कर लेंगे इसमें बिल्कुल लंप्स नहीं पड़ना चाहिए तब तक अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसे ये लगबग मिक्स हो चुक्या है अब इसमें दूसरी कटोरी मिल्क पॉडर एड़ करेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसे मिक्स करते हुए थोड़ी देर के लिए पकने देंगे अच्छी तरह से इसके बाद यहां में एक कटोड़ी नारियल का बुड़ादा यूज कर रही हूँ इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसे भी पकाएंगे यह अल्मोस्ट अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है ते साथी मैं यहाँ पे पी सीवी चीनी एड़ करूँगी यहाँ मैंने पाँच चमच चीनी लिया है चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार कम जादा कर सकते हैं इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसमें चीनी मिक्स करते ही यह थोड़ सा गीला हो जाएगा तो इसे थोड़ी देर और अच्छी तरह से सुखा लेंगे इस स्टिच पे यह अल्मोस्ट अच्छी तरह से गारा हो चुका है अब हम इसमें इलाइची पॉडर एड़ कर देंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इलाइची पॉडर आप्षिनल है आप इसे स्किप भी कर सकते हैं मैं यहाँ पे इसे टू पार्ट में डिवाइट कर रही हूँ एक पार्ट को अलग कर लेंगे एक पलेट में इसे निकाल लेंगे इसे एक तरफ रख देंगे अब हम दूसरे पार्ट में थोड़ा सा कॉको पॉड़र एड़ करेंगे एक चम्मच के करी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसे mix करने में थोड़ी दिक्कत हो रही है तो मैं यहां थोड़ा सा दो चमच के करीब दूद एड़ करूंगी और इसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे इस टाइम पर यह अच्छी तरह से बिलकुर mix हो चुका है इसे थोड़ी देर के लिए और गारा कर लेंगे आप देख सकते हैं यह बिलकुल तैयार हो चुका है चॉकलेट और वाइट मोदक बनाने के लिए रेडी हो चुका है तो अब मैं इसमें एड़ कर रही हूँ ड्राइफ्रूट्स का पॉडर अगर आप चाहे तो इसमें ड्राइफ्रूट्स को बारी काट कर भी डाल सकते हैं मैं यहां इस पॉडर यह यूज़ कर रही हूँ अब हम इन दोनों को अच्छी तरह से mix कर लिया है अब हम फटाफट से मोदक बनाना सुरू करता है तो इसमें हलके हाथों से प्रेस करते जाएंगे ताकि यह अच्छी तरह से फिल हो जाएं और जो भी साइट से एक्ष्ट्रा पार्ट निकलेगा उसे निकाल देंगे रिमूव कर देंगे इसे हलके हातों से निकाल लेंगे बाहर आप देख सकते हैं मोदक इतनी अच्छी तरह से बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है बहुत ही आसान है इसे बनाना एक और मैं आपको बना कर दिखा देती हूं बीना मोल्ड के भी आप मोदक बना सकते हैं इसी प्रोसेस के साथ हम बाकी मोदक भी बना कर रेडी कर लेंगे तो ये चॉकलेट मोदक हमारा बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है तो यहां मैंने चॉकलेट सारे मोदक बना कर रेडी कर लेंगे अब हम वाइट मोदक बनाते है तो white modak के अंदर में थोड़ा सा dry fruits बारी काट कर add कर रही हूँ आप चाहें तो इसे बिल्कुल direct भी ऐसे बना सकते हैं बिना dry fruits बीच में add किये भी और सेम उसी process के साथ जैसे हमने chocolate modak बनाया था सेम उसी process के साथ white modak भी बना कर ready कर लेंगे और हमारा मावा मोदक और chocolate modak बनकर बिल्कुल ready हो चुका है तो अब हम इसे serve कर लेते हैं आई होग कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्ली लाइक कर देना, share करना, comments करना और बताना कि आपको ये recipe कैसी लगी है मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए take care, bye bye